अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल अखंड मंथन। आज आगे क्या होने वाला है कार्यक्रम में हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं 2025 को लेकर के क्या भविष्यवाणी की गई है सुप्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य प्रशांत कपूर के द्वारा, और उन्होंने इस 2025 को इतना महत्वपूर्ण क्यों बताया है, आइए इसी पर विश्लेषण करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि भविष्यवाणियां और ज्योतिष संस्कृति का एक अनिवार्य हिस्सा रही हैं और युगों से लोगों ने खगोलीय घटनाओं के आधार पर भविष्य के संकेतों को समझने का प्रयास किया है। हाल में ही एक कार्यक्रम में प्रसिद्ध वैदिक ज्योतिषी प्रशांत कपूर ने 2025 में संभावित आपदाओं पर प्रकाश डाला है। उन्होंने गहराई से समझाया है कि किस प्रकार ग्रहों की स्थिति प्राकृतिक आपदाओं को इंगित करती है और इसी बारे में आज हम आपके सामने चर्चा करने जा रहे हैं और जो सिद्धांत उन्होंने अपनी भविष्यवाणियों के पीछे बताए हैं उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो ज्योतिषी प्रशांत कपूर के अनुसार ज्योतिषी गणनाएं केवल तार्किक ज्ञान नहीं बल्कि एक सटीक विज्ञान पर आधारित होती हैं। उन्होंने बताया कि 1961 में पुणे के पास पंचसेट डैम का टूटना और 2021 में उत्तराखंड के तपोवन विष्णुगढ़ की घटना उनके लिए अध्ययन का प्रमुख आधार बने और इन घटनाओं में ग्रहों की स्थिति समान रही और इसी आधार पर उन्होंने अब 2025 में जल तत्व के सक्रिय होने की भविष्यवाणी की है। तो इस भविष्यवाणी के मुख्य बिंदुओं पर अब हम चर्चा करने जा रहे हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि 1961 और 2021 की घटनाओं में जो ग्रहों का संयोजन था वो समान था और इसी प्रकार का जो संयोजन है वो जो है 2025 यानी 11 अप्रैल 2025 को मीन राशि में राहु, शुक्र, सूर्य, बुध और शनि के संयोजन के कारण जल तत्व में अधिक सक्रियता की संभावना दिखाई दे रही है और कुछ ऐसी ही सक्रियता जो थी वो 1961 और 2021 की घटनाओं में भी दिखाई दी थी और तब भी जल तत्व के कारण एक बड़ी प्राकृतिक आपदा आई थी। वैसे 2025 की संभावित त्रासदी और जलवायु परिवर्तन को लेकर के प्रशांत कपूर का कहना है कि अप्रैल 2025 में जल तत्वों का विशेष रूप से सक्रिय होना दुनिया भर के तटीय शहरों को गंभीर संकट में डालने जा रहा है। उन्होंने इस दिन को एक महत्वपूर्ण जलवायु परिवर्तन के रूप में होने वाली घटना के रूप में चिन्हित किया है। अब अगर बात करें इस जल तत्व के सक्रिय होने के कारण क्या-क्या प्राकृतिक घटनाएं हो सकती हैं, तो इसके बारे में भी उन्होंने बहुत ही प्रमुखता से कुछ घटनाओं पर चर्चा की है। उनके अनुसार तटीय शहरों यानी समुद्र के तट पर जो शहर होंगे, जैसे कि अमेरिका के कैलिफोर्निया, चिली, पेरू जैसे शहरों में पानी का जो स्तर है वो 30 फीट तक बढ़ सकता है।
अगर भारत के प्रभाव की बात करें तो भारत में मुंबई, केरल, तमिलनाडु और गुजरात जैसे शहरों में भी जल का तत्व सक्रिय होकर के ये शहरों के अंदर तांडव मचा सकता है, लेकिन इसका प्रभाव वैश्विक स्तर पर यूरोपीय देशों और अमेरिका में अधिक देखने को मिलेगा। और ये जो जलवायु परिवर्तन है वो अचानक से होगा और इस अवधि में अत्यधिक वर्षा और अप्रत्याशित बाढ़ की भी घटनाएं देखने को आपको मिलेंगी। अब अगर बात करते हैं मुंडेन ज्योतिष, जो कि प्राकृतिक घटनाओं के संदर्भ में बहुत ही सटीक विश्लेषण मुंडेन ज्योतिष के द्वारा किया जाता है, तो इसके बारे में प्रशांत कपूर ने जो मुंडेन ज्योतिष की परिभाषा को विस्तार से समझाया है अपने कार्यक्रम में, और इसमें उन्होंने बताया है कि इसमें रावण के सिद्धांतों का उपयोग किया जाता है और ये जो पूरा दृष्टिकोण है वो एक गणितीय ज्योतिष पर आधारित है। एस्ट्रो प्रशांत कपूर का कहना है कि रावण के दिए गए सिद्धांत युगों से प्रासंगिक रहे हैं और उनमें भविष्यवाणी करने की असाधारण शक्ति है। रावण के गणितीय सूत्र अत्यंत जटिल हैं जो आम व्यक्ति के लिए समझना मुश्किल हो सकता है और इसी संदर्भ में उन्होंने बताया है कि उनकी भविष्यवाणियां अब तक निन्यानवे प्रतिशत तक सटीक रही हैं, क्योंकि उन्होंने जो है रावण के गणितीय सूत्र का सहारा लिया है और इसी आधार पर उनकी भविष्यवाणियां जो हैं वो सत्य होती आई हैं। और भविष्य में 2025 के जो भविष्य के गर्भ में क्या छिपा हुआ है, तो इसके बारे में प्रशांत कपूर का कहना है कि हमें त्रासदियों से बचने के लिए सावधान रहना पड़ेगा और इसके अलावा कोई भी रास्ता नहीं बचता है। उन्होंने तटीय क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी है और सरकार से आग्रह किया है कि वे सीवरेज सिस्टम को सुधारें, बांधों को मजबूत करें और नदियों और समुद्र के किनारे निर्माण रोकें। प्रकृति के साथ छेड़छाड़ लंबे समय से जो हो रही है वो भी रोकनी होगी, क्योंकि वो भी भविष्य में नुकसानदायक सिद्ध हो सकती है। इसी प्रकार से जलवायु संकट से निपटने के लिए उनका कहना है कि तटीय इलाकों में रहने वाले लोग समय रहते सुरक्षित स्थानों पर चले जाएं, तभी वे अपना जीवन बचा पाएंगे। एस्ट्रो प्रशांत कपूर ने यह भी सुझाव दिया है कि लोगों को अब शाकाहारी भोजन करना चाहिए, क्योंकि यह प्राकृतिक संतुलन बनाए रखने में बहुत मदद करता है। जहां तक मुंडेन ज्योतिष और आधुनिक विज्ञान के बीच का जो संबंध है उसके बारे में प्रशांत कपूर का कहना है कि पश्चिमी देशों ने भारतीय वेदों और ज्योतिष के ज्ञान को अपनाकर उन्नति की है। जर्मनी के 1100 से अधिक विश्वविद्यालयों में ज्योतिष एक मान्यता प्राप्त विषय के रूप में पढ़ाया जाता है, जबकि इसके विपरीत भारत में ज्योतिष को अभी भी वैज्ञानिक रूप से मान्यता नहीं मिल पाई है।
2025 के संभावित खगोलीय संयोगों के आधार पर प्रशांत कपूर का मानना है कि प्रकृति हमें संकेत जो है संकट आने से पहले ही देने लगती है और इसका प्रमाण है कि ऐसे समय में जबकि कोई समुद्र में बड़ी घटना होने वाली होती है तो मछलियां जो है वो समुद्र से बाहर निकलने लगती हैं, पशुओं का असामान्य व्यवहार भी देखने को मिलता है और ऐसे जो है संकेत बड़ी प्राकृतिक आपदाओं के आने के हो सकते हैं। तो कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि प्राकृतिक घटनाओं से बचने के लिए हमें प्रकृति का सम्मान करना पड़ेगा। यदि हम प्रकृति का सम्मान नहीं करेंगे तो परिणाम भयंकर हो सकते हैं। एस्ट्रो प्रशांत कपूर का कहना है कि प्रकृति के साथ सामंजस्य बनाए रखें और पर्यावरण के प्रति जागरूकता बढ़ाएं। तो कुल मिलाकर के उनकी जो भविष्यवाणियां हैं उसका जो आधार रहा है वो खगोलीय गणनाओं पर आधारित नहीं है, बल्कि वे प्रकृति और मानवीय गतिविधियों के बीच गहरे संबंध को भी उजागर कर रहे हैं। अब चाहे आप ज्योतिष में विश्वास करें या ना करें, लेकिन यह स्पष्ट है कि पर्यावरण संरक्षण और सतर्कता ही हमारे अस्तित्व की कुंजी है और इसी प्रकार से हम विश्व में अपना अस्तित्व बचाए रख पाएंगे अगर हम प्रकृति का सम्मान करेंगे। तो कुल मिलाकर के 2025 में प्रकृति जो है वो जल तत्व के कारण असंतुलित हो सकती है और इसके कारण 2025 में आपको देखने को मिलेगा कि जल तत्व से संबंधित घटनाएं अधिक देखने को मिलेंगी, जिसमें बाढ़, प्राकृतिक आपदाएं, तूफान और कहीं-कहीं जो है वो असामयिक वर्षा से भी स्थिति गंभीर हो सकती है। तो इसीलिए हमारा आपसे कहना है कि यदि आप समुद्र तटीय क्षेत्रों में निवास करते हैं तो आप अभी से सावधान रहें और जब मानसून का सीजन आएगा तब भी आपको सावधान रहने की आवश्यकता होगी। और ऐसे जो समुद्री, अ, जो तटीय क्षेत्र हैं वहाँ तूफान तो कभी भी आ सकते हैं। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस बार जो है अक्टूबर और नवंबर को पिछले इक्यावन वर्षों में सबसे अधिक तापमान के लिए एक रिकॉर्ड बन गया है कि अक्टूबर नवंबर में कभी भी इतना अधिक तापमान नहीं होता था। और यही एक संकेत है कि आने वाले समय में प्रकृति जो है वो असंतुलित होने वाली है और प्रकृति के इसी असंतुलन से ही हमारे मध्य जो है वो कई प्राकृतिक आपदाएं आ सकती हैं। सावधान करना हमारा दायित्व है और हम सावधान करते रहेंगे। आप अपना विशेष ध्यान रखिएगा। यदि चैनल के कंटेंट को लेकर के आपका कोई सुझाव है तो आप उसे हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर भेज सकते हैं। अपना इतना बहुमूल्य समय हमें प्रदान करने के लिए आप सभी दर्शकों के हम हृदय से आभारी रहेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।